और खबरों में आगे बात करते हैं, जहां पर मध्य प्रदेश की पुलिस एक बार फिर से सवालों के घेरे में आ गई है। इस बार कटनी जिले में पुलिस पर एक महिला को बाल पकड़कर जमीन पर बुरी तरह से घसीटने का वीडियो सामने आया है। हद तो तब होगी जब वायरल वीडियो होने पर भी पुलिस अधिकारियों का कहना कि ये सब कायदे कानून के तहत हुआ है। पीड़ित महिला का कहना है कि कोडिया गांव में भी उनकी निजी जमीन पर बिजली का टावर लगाया जा रहा है, लेकिन उन्हें जमीन का मुआवजा राशि जो है वो नहीं दी जा रही है। महिला इससे पहले भी प्रशासन से मुआवजे के लिए गुहार लगा चुकी है, लेकिन अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं हुई है। महिला ने बताया कि बिजली कंपनी ठेकेदारों के लोग, राजस्व अधिकारी और साथ ही पुलिस द्वारा उनके जमीन में जबरन कब्जा करने की कोशिश की गई है और विरोध करने पर पुलिस ने महिला और उसके परिवार के साथ में मारपीट की है। उनको बाल पकड़कर घसीटते हुए ले जाया गया है और महिला के साथ में चार अन्य लोगों के खिलाफ धारा एक सौ इक्यावन के तहत मुकदमा दर्ज कर जेल भेज दिया गया। फिलहाल महिला ने पूरे मामले की शिकायत कलेक्टर और एसपी से की है, जहां पर आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं किस तरीके से यहां पर बर्बरतापूर्वक ये जो तस्वीर है वो निकलकर सामने है। आप देख सकते हैं कैसे बाल पकड़ते हुए ये महिला पुलिस उस महिला को घसीटती हुई ले जा, लेकर जा रही है। कैसी कानून व्यवस्था है, क्योंकि किसी भी व्यक्ति को इस तरीके से आप बर्बरतापूर्वक नहीं लेके जा सकते हैं। आप उसको उठाकर लेके जा सकते हैं, उसको पकड़कर लेके जा सकते हैं, लेकिन आप तस्वीरों में देख सकते हैं पुलिस की बर्बरता की तस्वीर ये सामने है, जहां पर एक महिला को किस तरीके से बाल पकड़कर घसीटते हुए और उसके बाद अधिकारियों का ये कहना है कि ये जो सब कुछ हुआ है वो कानूनी दायरे में हुआ है। आखिरकार ये कानूनी दायरा है तो बर्बरता किसे कहा जाएगा? आप तस्वीरों में देखिए किस तरीके से ये तस्वीरें, कटनी की ये तस्वीर है जहां पर आप देख सकते हैं किस तरीके से महिला के साथ में मुआवजे की राशि को लेकर इस महिला ने शिकायत की थी, जिसके बाद वहां पर मौके पर पहुंचे अधिकारियों ने इस महिला के साथ में किस तरीके से दुर्व्यवहार किया है। इतना ही नहीं, महिला का यह भी कहना है कि उसके परिवार के चार लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जेल भी भेजा गया है। लेकिन सवाल यही उठता है कि क्या अपने हक के लिए शिकायत करना या अपने हक के लिए बोलना, क्या अब पुलिस प्रशासन के सामने ये बर्बरता नजर आएगी? और मेरे साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप देखते रहिए News Watch India. नमस्कार।